सुप्रभात बच्चों, उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ हैं। बच्चों, आज हम आपके हिंदी पाठ्य पुस्तक गुंजन पाठमाला से सातवें अध्याय के आगे के अंश को पढ़ेंगे। पिछली कक्षा में हमने इस पाठ के छोटे से अंश को पढ़ा था, जिसमें हमने जाना था कि डामन और पिथियस दो मित्र थे और पिथियस को वहाँ के बहुत ही क्रूर राजा ने फांसी की सज़ा सुनाई थी और जब उससे उसकी आखिरी इच्छा पूछी गई थी तो उसने कहा था कि वह अपने परिवार वालों से मिलना चाहता है, पर उस पर भी क्रूर राजा ने यह शर्त रखी थी कि वो अपने परिवार से मिल सकता है, लेकिन उसके बदले में किसी को जेल पर आकर रहना होगा। तो अब आगे के अंश को पढ़ते हैं। दामन पिथियस का मित्र था। उसने अपने मित्र पिथियस की जगह जेल में रहना स्वीकार किया। पिथियस अपने परिवार से मिलना चले गया। लौटते समय हवा उल्टी चल रही थी। पिथियस की नाव ठीक समय पर न पहुँच सकी। दूसरी ओर डामन के मन में आनंद की लहरें उठ रही थी। आह, आज प्रिय मित्र के लिए मेरा जीवन काम आएगा। इधर पिथियस सोच रहा था, हाय, अगर मैं समय पर न पहुँच सका तो प्यारे मित्र डामन को फांसी हो जाएगी। फांसी का समय आ गया था। डामन को फांसी के तख्ते पर चढ़ा दिया गया। डामन प्रसन्न था। लोग कहने लगे, पिथियस ने मित्र को धोखा देकर अच्छा नहीं किया, क्योंकि पिथियस आने में देर कर रहा था। डामन ने चिल्लाकर कहा, ऐसा मत कहो, पिथियस सच्चा मित्र है, वह किसी कारणवश नहीं पहुँच पाया होगा। फिर उसने जल्लाद से कहा, जल्लाद जो कि उसे फांसी देने वाला था, उससे कहा, भाई समय हो गया, तुम देर क्यों कर रहे हो? तो बच्चों, यहाँ पर वापसी में पिथियस के ठीक समय पर न पहुँच सकने के कारण डामस को फांसी के मचान पर चढ़ा दिया जाता है। डामन बहुत प्रसन्न था कि उसका जीवन उसके मित्र के काम आएगा। उधर पिथियस यह सोच सोच कर परेशान हो रहा था कि अगर वह समय पर नहीं पहुँचा तो उसके मित्र को फांसी दिया जाएगा।
दोनों में कितनी गहरी मित्रता था। एक अपने मित्र के लिए फांसी पर चढ़ जाने के लिए तैयार था और दूसरा वह फांसी पर चढ़ जाएगा यह सोच सोचकर परेशान हो रहा था। तो बच्चों, इस पाठ के आगे के अंश को हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे। आप आज पढ़ाए गए अंश का अभ्यास कीजिए और दिए गए गृह कार्य को पूरा कीजिए। धन्यवाद।